जब मैं फ्लाइट्स करती थी तो एक पैसेंजर ने एक बार मुझे फ्लाइट में कहा अरे आपके तो मज़े हैं आप तो फ्लाइट में कुछ भी खा सकते हो कुछ भी पी सकते हो आप तो बहुत खाते होगे फ्लाइट में तो उस टाइम मेरा दिल किया कि उस पैसेंजर को मै सच्चाई बता दू लेकिन मैंने बताई नहीं तो आज वो सच्चाई मैं आपको बताने लगी हूँ तो क्या फ्लाइट का खाना हेल्दी होता है हमारे लिए या हम क्याबिन क्रू फ्लाइट का खाना पसंद करते थे कभी तो इसका आंसर है बिलकुल भी नहीं हम crew member जब भी flight पे जाते थे हम अपने घर से खाना अपने लिए pack करके लेके जाते थे और बहुत सारे लोग जो घर पे cook नहीं करते वो किसी न किसी restaurant से खाना pack करवा के लेके जाते थे अब आप कहेंगे ऐसा क्यों आपकी kitchen में तो इतना अच्छा अच्छा खाना होता है जो passengers भी खाते हैं तो crew को तो और भी अच्छा मिलता होगा तो आपको एक सच बताती हूँ flight के खाने का number one flight के खाने में sodium की मात्रा बहुत ज्यादा होती है preservatives भी होते हैं और heated food होता है मतलब कि खाना 24 से 48 घंडे पहले का बना हुआ load होता है flight में पहले उसको खाने को बनाया जाता है जहां पे वो बनता है फिर उसको एकदम ठंडा करके उसको freeze कर दिया जाता है फिर उस transportation से वो flight में load होता है flight में load होने के बाद भी वो अंदर fridge में रखा जाता है और जब serve करना होता है उससे पहले उसको हम अवन में लोड करते हैं फिर हम वो खाना गरम करके लोगों को देते हैं तब ही कई बार जब पैसेंजर्स हमें कहता है कि मेरा खाना भी रखतों बाद में खाऊंगा मैं या 3-4 घंटे बाद खाऊंगा और अगर वो खाना गरम हुआ हो तो वो फैक ने लाइक हो जाता है उसको हम रिटेन नहीं कर सकते दोबारा से हीट करके भी नहीं दे सकते और रखा हुआ खाना भी गरम किया हुआ हम पैसेंजर्स को नहीं दे सकते क्योंकि वो वाला खाना बिलकुल भी हमारे लिए passengers के लिए या crew के लिए healthy नहीं होता तो यही हमारी सचाई है जब भी हम flight में होते थे तो हम कोशिश करते थे कि हम अपना healthy खाना या घर से ले जाए या restaurant से pack करा के ले जाए लेकिन flight का खाना हम लोग definitely avoid करते थे